रक्षा जरूरत पर varun gandhi ने मोदी सरकार पर साधा निशाना। उधारी के हथियारों से नहीं जीती जा सकती कोई भी जंग, स्वदेशीकरण से ही बढ़ेगी सेना की ताकत, जरूरत भी होगी पूरी। भारत अपनी रक्षा जरूरतों के लिए रूस और इजराइल पर बहुत हद तक निर्भर है। दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस के बीच में भारत ने अपनी रक्षा आयात का बासठ प्रतिशत हिस्सा इन दो देशों से ही आयात किया था। इजराइल से भारत नियमित रूप से सर्विलांस सेंसर, मानव रहित हवाई वाहन और मिसाइल मार्गदर्शन प्रणाली जैसी रक्षा खरीद करता है। तो रूस के साथ भारत के कई दशकों से मजबूत संबंध हैं और भारतीय सेना में जो भी हथियार हैं उसका करीब साठ प्रतिशत रूस से बने हुए हैं। लेकिन इस समय दोनों ही देश लड़ाई में उलझे हुए हैं। रूस और यूक्रेन में लंबे समय से चल रहे युद्ध से रूस की स्थिति काफी उलझ गई है। इस बीच इजरायली सेना भी हमास के खिलाफ जंग शुरू कर चुकी है और इसमें भारत की सुरक्षा जरूरतें प्रभावित हो रही हैं। वैसे देखा जाए तो भारत का रक्षा बजट दुनिया में तीसरे नंबर पर आता है। ये रूस के रक्षा बजट से भी अधिक है, लेकिन रूस के उलट हमारे यहाँ बजट का बड़ा हिस्सा पेंशन और वेतन में निकल जाता है। ऐसे में सेना के आधुनिकीकरण पर खर्च करने के लिए ज्यादा बजट नहीं बचता है और सेना की धीमी आधुनिकीकरण की प्रक्रिया पर varun gandhi ने सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि दो हज़ार तेरह से दो हज़ार सत्रह के बीच में अनुसंधान और विकास कार्य पर खर्च पाँच दशमलव एक फीसदी से गिरकर चार दशमलव पाँच से चार दशमलव तीन फीसदी रह गया है, जो चिंता की बात है, क्योंकि हमें अब सेना की जरूरत के हथियार खुद ही विकसित करने होंगे। विदेश से खरीदे गए हथियारों पर निर्भरता देश को मुश्किल में डाल सकती है। varun gandhi ने कहा कि हमें स्वदेशीकरण को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। भारत को एक मजबूत मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की जरूरत है। भारत के निजी क्षेत्र को रक्षा क्षेत्र में उत्साह के साथ प्रवेश करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। रक्षा मंत्रालय को अपने पिछले अनुभवों से सबक लेना चाहिए। मसलन मार्च दो हज़ार बाईस में डेफ एक्सपो को अचानक स्थगित कर दिया गया। इससे नुकसान भारत को ही हुआ। वरुण ने आकाश मिसाइल प्रणाली को लेकर कहा कि इसे दो हज़ार आठ में सार्वजनिक निजी भागीदारी के माध्यम से विकसित किया गया था, लेकिन बाद में इसका विकास ठप हो गया। तेजस विमान को अपनी पहली उड़ान के उन्नीस साल बाद पहला ऑर्डर मिला। आर एफ पी जारी होने से डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बियों के उत्पादन में उन्नीस साल लग गए। भारत के निजी क्षेत्र को रक्षा निर्माण में गुणवत्ता संबंधी मुद्दों को हल करने के लिए आगे आना चाहिए। उन्होंने कहा कि हादसों के चलते भी काफी नुकसान हुआ है। दो हज़ार नौ में इक्वाडोर को बेचे गए सात एडवांस लाइट हेलीकॉप्टरों में से चार का अलग अलग वजहों से अनुबंध रद्द हो गया। इससे देश की प्रतिष्ठा और विश्वसनीयता को भी ठेस लगी। एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर यानी कि ए एल एच लगातार तकनीकी गड़बड़ियों और आपातकालीन लैंडिंग से परेशान है। इससे संभावित उपयोगकर्ताओं के मन में अनिश्चितता पैदा हो रही है। वरुण ने कहा कि अधिक निर्यात करने से स्केल और क्वालिटी सुधार में मदद मिल सकती है। इन सब के बीच फिलीपींस को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की बैटरियों की हालिया बिक्री एक आशाजनक संकेत हो सकती है। वरुण ने कहा कि अपने निजी क्षेत्र को राजनयिक प्रयासों और सब्सिडी के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय बाजारों का पता लगाने और खरीदारों के साथ साझेदारी विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करने की आवश्यकता होगी। भारत ज्यों ज्यों अगले दशक में तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की ओर अग्रसर होगा, उसे एक मजबूत डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की आवश्यकता होगी।
जो बड़े पैमाने पर अपेक्षित गुणवत्ता पर रक्षा आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम हो। भारत की एक ताकतवर देश के तौर पर हैसियत में वृद्धि के साथ साथ रक्षा आयात में बड़ी गिरावट और राष्ट्रीय रक्षा सामर्थ्य में मजबूती आनी चाहिए। वरुण ने अपने लेख में कई सवाल उठाए हैं, साथ ही सेना के आधुनिकीकरण पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि भविष्य में लड़ाई के लिए अगर भारत को अपनी पूरी तैयारी रखना है तो ये स्वदेशीकरण से ही पूरी हो पाएगी, क्योंकि लड़ाई के समय ऐसा भी हो सकता है कि विदेशी मदद मिलने में देरी हो। ऐसे में हम विदेशी मदद पर आश्रित नहीं रह सकते हैं, हमें खुद ही सभी तकनीकों का विकास करना होगा। Bureau report, the Navdarpan news.